तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Account Handling क्या होता है और किस तरीके से आप Account Handling करा के प्रॉफिट कमा सकते हो, पैसे कमा सकते हो। जो लोग मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करते हैं उनको पता ही रहेगा कि मैं दिन में बहुत सारी स्टोरीज डालता हूँ Account Handling के ऊपर। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ Account Handling क्या होता है इसके बारे में, प्लस मैं ट्रेड कैसे करता हूँ, कैसे आप लोगों को पैसे कमा के देता हूँ, सब कुछ मैं आज लाइव करके दिखाने वाला हूँ। तो चलिए आज की वीडियो हम लोग जो है शुरू करते हैं। सबसे पहले तो Account Handling इस शब्द को समझने की कोशिश करते हैं। Account Handling यानी कि आपका अकाउंट मुझे हैंडल करने देना है। जी हाँ, आपका जो trading अकाउंट रहेगा वो आप मुझे दोगे, पैसे डिपॉजिट करके मैं उस अकाउंट में ट्रेड करूंगा और उसमें आपको प्रॉफिट कमा के दूंगा। इसको हम लोग बोलते हैं Account Handling. लेकिन अकाउंट हैंडलिंग्स के भी अपने कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं जो कि मैंने बनाए हैं मेरे हिसाब से। अब क्या रूल्स हैं, तो सबसे पहली बात तो मैं छोटे इन्वेस्टमेंट नहीं लेता हूँ। अब छोटे इन्वेस्टमेंट यानी कि 30,000 के नीचे, ठीक है, यानी कि आप अगर मुझे अपना अकाउंट दे रहे हो तो आपके अकाउंट में कम से कम 30,000 रुपये होने चाहिए। अब मैं छोटे अकाउंट्स क्यों नहीं लेता हूँ, क्योंकि अगर मैं कम इन्वेस्टमेंट वाले अकाउंट लेता हूँ तो वहाँ पर लॉस का रिस्क ज़्यादा हो जाता है। अगर इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होगा तो लॉस का रिस्क कम होता है। देखो, रिस्क तो रहेगा लेकिन रिस्क फैक्टर कम ज़्यादा होता है। इसके लिए अगर छोटा इन्वेस्टमेंट होता है तो मैं Account Handling के लिए नहीं लेता हूँ। कम से कम आपके अकाउंट में 30,000 रुपये होने चाहिए, यानी कि आपके जेब में 30,000 से ऊपर ही होने चाहिए। क्योंकि अगर हम लोग 30,000 रुपये डालते हैं वो भी Promo Code के साथ, तो आपके जो 30,000 है वो बन जाते हैं 60,000, क्योंकि हमारा जो Promo Code होता है वो 100% के ऊपर का ही होता है। तो अगर आप 30,000 डालते भी हो तो आपको आपके अकाउंट में मिलते हैं 60,000, तब जाके मैं एक प्रॉपरली trading कर सकता हूँ। उसके बाद अगर मैं आपका Account Handling के लिए लेता हूँ तो उसमें जितना भी प्रॉफिट होगा उसका 50-50% होगा, ठीक है। अभी एक फॉर एग्जांपल पकड़ते हैं, अगर आपने मुझे अकाउंट दिया है 30,000 रुपीज़ डिपॉजिट करके, तो अगर उसमें 20,000 का प्रॉफिट होता है तो 20,000 में से 10,000 आपके होंगे, 10,000 मेरे होंगे। तो ये एक सीधा हिसाब है। और एक चीज़ बता दूं कि Account Handling में ना जिसका अकाउंट होता है, जिसके नेम से अकाउंट होता है, वही बंदा विड्रॉवल कर सकता है, ठीक है। ये expert option ऐप का एक स्पेशल फीचर है। समझे कि अगर आपने मुझे अपना अकाउंट दिया, फिर आप ये सोचोगे कि मैंने अगर अपना अकाउंट दे दिया तो आप पैसे निकाल लोगे, बिल्कुल नहीं।
अगर वो अकाउंट आपके नेम से है तो विड्रॉवल आपके ही अकाउंट में आएगा। मैं क्या कर सकता हूँ, या तो आपके पैसे हार सकता हूँ या तो फिर मैं जीत सकता हूँ, लेकिन मैं पैसे उसमें से निकाल नहीं सकता। हाँ, मैं आपके अकाउंट में पैसे डाल ज़रूर सकता हूँ, लेकिन उसमें से पैसे नहीं निकाल सकता। तो ये एक बहुत ही बेहतरीन फीचर होता है expert option ऐप का। तो इसके लिए अगर आपको Account Handling में कोई थोड़ा सा ट्रस्ट इशू है तो यहाँ पर वो ट्रस्ट इशू ख़त्म हो जाता है। तो इस तरीके से हम लोग Account Handling कराते हैं। और most important thing account handling में होती है सिक्योरिटी डिपॉजिट। दोस्तों मेरे साथ ऐसा बहुत बार हुआ है कि जब मैं लोगों को प्रॉफिट करा के देता हूँ तो वो लोग मुझे मेरा शेयरिंग नहीं देते हैं। फॉर एग्जांपल अगर 50,000 का प्रॉफिट होता है तो रूल्स के हिसाब से 25,000 रुपीज़ मेरा प्रॉफिट होगा, ठीक है। लेकिन बहुत लोग क्या करते हैं ना कि अभी देखो कैसा होता है, विड्रॉवल तो उनके ही अकाउंट में आता है, तो उसके बाद वो लोग क्या करते हैं, ब्लॉक कर देते हैं और फिर वो मुझे जो 25,000 देना होता है वो लोग नहीं देते। फिर वो लोग क्या करते हैं, एक नई इंस्टा आईडी बनाते हैं और मुझे दूसरे इंस्टा आईडी से मैसेज करते हैं और एक नया अकाउंट बना के, मतलब यानी कि दूसरा पर्सन बन के फिर मुझे Account Handling के लिए देते हैं। तो इसके लिए दोस्तों मैंने एक टर्म निकाला है जो है सिक्योरिटी डिपॉजिट। यानी कि हम लोग एक टारगेट पहले ही डिसाइड करेंगे। अगर हमारे पास 30,000 रुपीज़ इन्वेस्टमेंट है तो 30,000 से मैं ज़्यादा से ज़्यादा 20,000 का टारगेट रखूँगा प्रॉफिट का। और अगर मैं 20,000 का प्रॉफिट का टारगेट रखता हूँ तो उसमें से 10 मेरा होगा। तो मैं क्या करूँगा, आपसे 10,000 पहले ही सिक्योरिटी डिपॉजिट ले लूँगा, समझ रहे हो। यानी कि ट्रेड करने के पहले ही आपको मुझे 10,000 रुपये भेजने होंगे और फिर मैं क्या करूँगा, आपके अकाउंट में 20,000 का प्रॉफिट करा के दूंगा। तो वो जो 20,000 रुपये होंगे वो पूरे के पूरे आपके होंगे। तो ये टर्म था सिक्योरिटी डिपॉजिट का, ठीक है। यानी कि आपके अकाउंट में 30 थे, आपने मुझे 10 दिया था सिक्योरिटी, यानी कि टोटल इन्वेस्टमेंट आपका हो गया 40,000। फिर मैंने क्या किया, जो आपके अकाउंट में 30 था उसको कन्वर्ट किया 50 में, तो वो पूरा 50 आपका हुआ, यानी कि टोटल आपको प्रॉफिट यहाँ पर 10,000 का हुआ। अगर यही इन्वेस्टमेंट आपका 1 लाख का होगा तो फिर हम लोग 1 लाख को 2 लाख में कन्वर्ट करने की भी कोशिश कर सकते हैं। यही अगर आपका इन्वेस्टमेंट 5 लाख का होगा तो हम लोग 5 लाख को 10 लाख में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ है कि इसमें लॉस का रिस्क आपका होगा, ठीक है। ये टर्म को समझने की कोशिश कीजिए। अगर पैसा लॉस होता है तो वो आपकी ज़िम्मेदारी रहेगी, लेकिन मैं अपना बेस्ट दूंगा। मेरे पास दोस्तों पिछले 6-7 सालों का एक्सपीरियंस है, अभी तक मैंने बहुत सारे लोगों को पैसे जीत के दिए हैं। आप मेरे इंस्टाग्राम स्टोरीज़ वगैरह भी देख सकते हो और बहुत सारे लोगों ने देखी भी होंगी और देखते आ रहे होंगे। तो आप देख रहे हो कि मैं हमेशा प्रॉफिट के ही जो रहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा मेरा प्रॉफिट का ही चांसेस होता है। तो लॉस का रिस्क समझ के ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं होती है। और किसी ने कहा है अगर हम trading करते हैं, trading एक बिज़नेस है और बिज़नेस अगर टर्म आता है तो लॉस का रिस्क भी वहाँ पर आता ही है।
तो ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो मैं अभी अभी आपको जो स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है ये एक नया Account Handling मेरे पास आया है एंड ये है अमित जैन का अकाउंट है, उन्होंने मुझे अकाउंट दिया है। मैं आपको थोड़े से डिटेल्स भी दिखा देता हूँ। इसमें अभी आपको दिख रहा होगा 81,000 रुपीज़ इन्वेस्टमेंट। एक्चुअल में ये 81,000 रुपीज़ इन्वेस्टमेंट नहीं है। यहाँ पर आप देखिए तो यहाँ पर रियल बैलेंस 41,000 रुपीज़ है, बोनस इन्हें 40,000। एक्चुअली में उन्होंने सिर्फ 40,000 डिपॉजिट किए थे, 40,000 पर 40,000 उनको बोनस मिला है, टोटल 80,000 हो गए। और ये जो ऊपर के 1,000 है वो मैंने अभी जस्ट रिसेंटली एक ट्रेड करके प्रॉफिट निकाला है। मैं आपको दिखा देता हूँ। फाइनेंस में जाएंगे, पेमेंट हिस्ट्री में जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर लेफ़्ट साइड में ऊपर आप देख सकते हो 17 मई 2024, 17 तारीख को जो है इन्होंने यहाँ पर डिपॉजिट किया है, जो कि आज ही की डेट है। देख सकते हो डिपॉजिट अमाउंट 40,000 और उन्हें बोनस मिला है 40,000। एक्चुअली में इन्होंने नया अकाउंट बनाया है। जब भी आप नया अकाउंट बनाते हो मेरे लिंक के थ्रू तो आपको एक 100% का बोनस मिलता है, तो वो भी एक बेस्ट ऑप्शन होता है। मैं आपको ना एक बोनस का भी एक प्लस पॉइंट बताता हूँ और एक नेगेटिव पॉइंट बताता हूँ। नेगेटिव पॉइंट ये है कि वो बोनस जो आपको मिलता है वो आप निकाल नहीं सकते हो। जब भी आप विड्रॉवल करोगे जितना भी बोनस आपके अकाउंट में रहेगा वो साइड में हट जाएगा, वो आप नहीं निकाल पाओगे। लेकिन बोनस किस तरीके से हेल्प करता है, अगर आपके अकाउंट में 40,000 रुपये है और बोनस आपके पास और 40 है तो आपका एक्चुअल में अकाउंट समझो, ऐसा समझो कि वो 80,000 ही है। अभी उसमें से क्या होता है, पहले जो आपने 40,000 रुपये आप हारोगे वो आपका रियल आप पैसा रहेगा, ठीक है। फिर आपके पास बचेगा 40,000 बोनस, फिर वो बोनस यूज़ करके आप ट्रेड करो और उससे जो भी आप जीतोगे वो आपको रियल पैसा आएगा, समझ रहे हो क्या? तो बोनस बहुत ही यूज़फुल होता है अगर आपके पास कम इन्वेस्टमेंट है। अगर आपके पास 1 लाख के नीचे इन्वेस्टमेंट है तो बोनस बहुत ही इम्पोर्टेंट फैक्टर होता है। उसके लिए हर महीने मेरे पास 1 से लेके 2 Promo Code आते हैं जो आपको डबल बोनस कराते हैं। लेकिन उसके भी कुछ शर्तें होती हैं कि वो कोड जो है सिर्फ 40,000 के नीचे के लिए ही वैलिड है। मतलब अगर आप 50,000 डालोगे ना तो 50 का 1 लाख नहीं बनेगा, ठीक है। वो सिर्फ 40,000 तक ही है। 40,000 से नीचे के लिए यूज़ करोगे तो आपको डबल बोनस मिलेगा, अगर आप 40,000 के ऊपर डालने जाओगे तो नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ऐसे Promo Code है जो कि आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगे। सो दोस्तों मैंने ये सब कुछ भी आपको दिखा दिया एंड फिर से ट्रेड पर आता हूँ। अब मैं ट्रेड कैसे करता हूँ आपको एकदम एक एग्जांपल देता हूँ। सबसे पहले मैं क्या करूँगा ना, एक 1,200 रुपये की ट्रेड करता हूँ जो कि मैंने अभी आपके लिए लगा दिए है, क्योंकि अगर मैं 1,200 रुपये लगाता हूँ तब जाके मुझे कुछ 1,000 रुपये का प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो देखते हैं ये जीतता हूँ या फिर हारता हूँ।
अगर हारूंगा तो बेटर रहेगा, फिर मैं नेक्स्ट ट्रेड भी आपको बता पाऊँगा। सो यहाँ पर सर लग तो नहीं रहा है हारूंगा अभी। ओके ओके ऊपर गया, 5 4 3 2 1 एंड सक्सेसफुल। ओके दोस्तों देख सकते हो मैंने लगाए थे यहाँ पर 1200 रुपये, तो यहाँ पर आप देख सकते हो अमाउंट 1200 है, प्रॉफिट कितना मिला है 1020 रुपये का, और टोटल हम लोग को रिटर्न कितना आया 2220 रुपये, यानी कि 1000 रुपये का प्रॉफिट हो गया। अगर समझो दोस्तों अगर मैं ये ट्रेड 1200 रुपये की हारता ना, तो नेक्स्ट ट्रेड मैं ऐसी करता जिसमें मैं पिछली ट्रेड को कवर करता, समझ रहे हो क्या। अगर मैं 1200 हारता तो मैं नेक्स्ट ट्रेड 1500 की करता, क्योंकि जब मैं 1500 रुपये लगाऊंगा तब जाके मुझे जो है 1200 रुपये मिलेगा। तो इस तरीके से जो है मैं ट्रेड करने वाला हूँ, और नो डाउट कि 1200 1200 से नहीं करूँगा, ये जस्ट एक एग्जांपल है, क्योंकि अगर मैं छोटे छोटे इन्वेस्टमेंट से ट्रेड करता हूँ तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है प्रॉफिट बनाने में। लेकिन वैसे भी मैं पूरी पूरी कोशिश करता हूँ कि कम से कम रिस्क में ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट मैं यहाँ पर कमा सकूँ। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों होती है Account Handling. तो अगर आपको Account Handling करना है तो कम से कम आपके पास 50,000 रुपये या तो फिर मैक्स टू मैक्स 40,000 रुपये तो भी होने चाहिए। अगर आपके पास 40,000 है तो 30,000 आप अकाउंट में डिपॉजिट करोगे, 10,000 सिक्योरिटी डिपॉजिट दोगे, फिर उस तरीके से आपका जो है Account Handling स्टार्ट होगा। और फिर आपके 30,000 को मैं पूरी कोशिश करूँगा 50,000 में कन्वर्ट करने की, ताकि इन्वेस्टमेंट सिक्योरिटी डिपॉजिट निकाल के आपको 10,000 का प्रॉफिट हो सके। तो अभी देखना है दोस्तों कि अमित जी ने हमें ये अकाउंट दिया है, मैं कितना इसमें जो है इसमें प्रॉफिट करा सकता हूँ। एक्चुअली ये पूरे टोटल 1 लाख डिपॉजिट करने वाले थे, लेकिन उनका कल समथिंग कुछ यूपीआई का लिमिट ख़त्म हो गया था, जिसकी वजह से उन्होंने सिर्फ 40,000 किए हैं, वो और 60,000 इसमें डिपॉजिट करने वाले हैं। यानी कि टोटल डिपॉजिट उनका रहेगा, इन्वेस्टमेंट रहेगा 1 लाख का। और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि 1 लाख को 2 लाख में कन्वर्ट कर सकूँ, क्योंकि उन्होंने मुझे ऑलरेडी 50,000 रुपीज़ का सिक्योरिटी डिपॉजिट दे के रखा है। तो देखते हैं कितना टाइम लगता है। जब भी ये 1 लाख 2 लाख में कन्वर्ट हो जाएंगे मैं ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। वैसे तो आपने देख ही लिया रहेगा अकाउंट में अमित जी का नाम है। सो देखते हैं। सो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही बोलना था। अगर आपको फिर भी कुछ डाउट्स है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो। मेरे इंस्टाग्राम की आईडी जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। और उसी के साथ साथ अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट बहुत कम है, 7-8 हज़ार से 7-8 हज़ार है, तो भी आप मेरे साथ पैसे कमा सकते हो। आप मेरा पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। मेरे पास एक ग्रुप है जिसकी फ़ीस 5000 रुपीज़ पर मंथ है, लेकिन आप मेरे ग्रुप से दिन का 1000 से लेके 3000 तक बहुत ही आराम से कमाओगे। ग्रुप में मैं सिग्नल्स देता हूँ। सिग्नल्स यानी कि मैं आपको बताता हूँ कि कब आपको आपके पैसे लगाने हैं, कहाँ लगाने हैं, कितने लगाने हैं, कितने समय के लिए लगाने हैं, सब कुछ मैं जो है मेरे ग्रुप में बताता हूँ। तो अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट भी कम है तो भी आप मेरा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। तो बस दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही।
कुछ पूछना रहेगा तो कमेंट सेक्शन में पूछो, या तो फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो। अगर आज का वीडियो अच्छा लगता है तो जाने से पहले एक लाइक ज़रूर कर देना, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।